नमस्कार, capital TV की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। देश में चुनावी माहौल है, लेकिन ऐसे में सुप्रीम कोर्ट में चल रहे इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर मामला चल रहा है। लेकिन अब विपक्षी पार्टियों की तरफ से चुनावी चंदे को लेकर कुछ ऐसे बयान दिए गए हैं जिसके बाद जमकर फजीहत उन पार्टी के नेताओं की हो रही है जो इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर बीजेपी से तो सवाल कर रहे थे, लेकिन जब खुद की बारी आई तो मुंह छिपाने लगे हैं। तो चलिए आपको भी बताते हैं उन नेताओं के बारे में जिन्होंने अपने चुनावी चंदे पर बयान देकर अपना ही मजाक बनवाया है। चुनावी बॉन्ड स्कीम के रद्द होने के बाद सर्वोच्च न्यायालय ने सभी पार्टियों से इसका डेटा सार्वजनिक करने को कहा था। ऐसे में कई पार्टियां असमंजस में पड़ गई, तभी तृणमूल कांग्रेस और JDU ने अपने दानदाताओं का नाम छिपाए रखने के लिए नई तरकीब निकाली। इन पार्टियों ने बताया कि इन्हें नहीं पता इनकी पार्टियों को करोड़ों किसने डोनेट किए। किसी ने कहा कि उनके कार्यालय के बाहर कोई लिफाफे में छोड़ गया, तो कोई कह रहा है कि उनके दान पेटी में कोई चुपके से करोड़ों का चंदा डाल गया जिसका उन्हें पता नहीं चला, जिसके बाद इसकी जमकर फजीहत हो रही है। दरअसल एक रिपोर्ट के मुताबिक तृणमूल कांग्रेस ने तो कहा कि कुछ अज्ञात लोगों ने Kolkata में मौजूद उन्हें कार्यालयों में सीलबंद लिफाफे छोड़े थे, इसलिए उन्हें नहीं पता कि उन्हें डोनेशन देने वालों का नाम क्या है। टीएमसी ने ये वजह देकर अपने दानदाताओं की पहचान का खुलासा नहीं किया है। उन्होंने 16 जुलाई 2018 और 22 मई 2019 के बीच चुनावी बॉन्ड के जरिए सामूहिक रूप से लगभग 75 करोड़ रुपए का योगदान दिया। इतना ही नहीं, इसी तरह से JDU ने भी जवाब दिया। उन्होंने अपने 30 मई 2019 को जमा कराए हलफनामे में कहा था कि 3 अप्रैल 2019 को पटना में कोई आया और उन्हें सील लिफाफा देकर चला गया। जब उसे खोला तो उसमें एक एक करोड़ रुपए वाले 10 इलेक्टोरल बॉन्ड थे।
JDU ने कहा उन्हें नहीं पता कि ये दानदाता कौन थे। उन्होंने कहा कि ना हमें पता है कि दान किसने दिया और ना हमने जानने की कोशिश की। उस समय सुप्रीम कोर्ट का आदेश अस्तित्व में नहीं था, सिर्फ भारत सरकार द्वारा जारी की गई अधिसूचना चलती थी।
पार्टी ने इस बयान के साथ ही दो दानदाताओं का नाम भी उजागर किया। एक का नाम अजमेर की श्री सीमेंट लिमिटेड है, जिन्होंने 2 करोड़ दान दिए, और दूसरी हरियाणा के भारतीय एयरटेल लिमिटेड है, जिन्होंने 1 करोड़ रुपए दान किए। वहीं टीएमसी ने अपने एक भी दानदाता का नाम नहीं बताया है। उन्होंने बस कहा है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के यूनिक नंबर से शायद दानदाताओं का पता चले, उन्हें तो जानकारी नहीं है। वहीं दूसरी तरफ चुनावी चंदे के लिए इलेक्टोरल बॉन्ड की जानकारी साझा करने को लेकर 18 मई को सुप्रीम कोर्ट ने एसबीआई को कड़ी फटकार लगाई।
कोर्ट ने स्टेट बैंक से अगले तीन दिनों में बॉन्ड के यूनिक नंबर सहित सारी जानकारी निर्वाचन आयोग से साझा करने को कहा है। आयोग को हिदायत दी गई है कि बैंक से मिली जानकारी फौरन अपनी वेबसाइट पर अपलोड कर आम जनता को सुलभ कराएं। इस मामले पर बैंक के वकील हरीश साल्वे ने कहा कि हमने आदेश को जिस तरह समझा उसी तरह से उसका पालन किया। आपके आदेश और हमारे समझने में कोई गफलत हो गई होगी। हमने पूरी जानकारी तरतीब से साझा करने के लिए ही वक्त मांगा था। सीजेआई जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा, हमने तो पिछली सुनवाई में एसबीआई को नोटिस जारी किया था क्योंकि हमने आदेश में पूरी जानकारी देने को कहा था, लेकिन एसबीआई ने बॉन्ड नंबर नहीं दिया। एसबीआई पूरे आदेश का पालन करे, सभी बॉन्ड के यूनिक नंबर यानी अल्फा न्यूमेरिक नंबर निर्वाचन आयोग को मुहैया करवाए, हम ये स्पष्ट करते हैं। हरीश साल्वे ने कहा कि जहां तक बॉन्ड के नंबर की बात है, हमें कोई परेशानी नहीं है साझा करने में, हम दे देंगे। सीजेआई ने एसबीआई से पूछा कि आप किस फॉर्मेट पर इलेक्टोरल बॉन्ड के डेटा को रखते हैं, अल्फा न्यूमेरिक रखने का क्या मतलब था, क्या ये सुरक्षा को लेकर था या कुछ और? अगर बॉन्ड को बुनाया जाता है तो कैसे पता चलता है कि वो फेक नहीं है? इस पर साल्वे ने कहा कि हम धनराशि का पता लगाते हैं। सीजेआई ने पूछा कि अगर बॉन्ड को बुनाया जाता है तो ये कैसे पता चलता है कि वो फेक नहीं है? एसजी तुषार मेहता ने कहा कि आपने फैसला दिया, लेकिन कोर्ट के बाहर कुछ दूसरी तरफ इसे अन्य ढंग से लिया जा रहा है। गंभीर मामला एसबीआई के अर्जी के बाद सामने आया। उसके पास प्रेस इंटरव्यू देना शुरू किया। सोशल मीडिया पर भी इसे अलग तरीके से चलाया गया। अगर किसी ने किसी को पैसा दिया तो उसके बाद सब उसे अपने अपने तरीके से देखते हैं। मीडिया कैंपेन चलाया गया ताकि जजों को शर्मिंदा किया जा सके। इस पूरी मुहिम के पीछे हिडन एजेंडा है।
सीजेआई ने कहा कि हमने तो केवल कानून के हिसाब से फैसला दिया था। सीजेआई ने मुकुल रोहतगी को कहा, अभी आपके असिस्टेंट की जरूरत नहीं है।
वहीं प्रशांत भूषण ने कहा कि अप्रैल 2019 में कोर्ट ने बॉन्ड से मिले चंदे पर राजनीतिक पार्टियों से जानकारी मांगी थी। केवल कुछ ही राजनीतिक दलों ने उसका डाटा साझा किया है। इस पर सीजेआई ने प्रशांत भूषण को कहा कि वो आराम से बहस करे, ये संवैधानिक पीठ है। फिर सीजेआई ने कहा कि अगर आप 2018 की बात करेंगे तो वो फैसले की समीक्षा होगी जो हम नहीं करने जा रहे हैं। हम यहाँ पुनर्विचार याचिका पर सुनवाई के लिए नहीं बैठे हैं। प्रशांत भूषण ने बोलना शुरू किया तो एसजी ने फिर टोकते हुए कहा कि भविष्य में पीआईएल दाखिल करने के लिए प्रशांत बहस करना चाहते हैं। प्रशांत भूषण ने कहा कि बॉन्ड की खरीदारी 12 अप्रैल 2019 से पहले हुई होगी और उसे बाद में बुनाया गया। इस पर सॉलिसिटर जनरल ने फिर प्रशांत भूषण को टोका। सीजेआई ने चुनावी बॉन्ड की जानकारी मांगने वाले आदेश को 12 अप्रैल 2019 से पहले बढ़ाने से इनकार करते हुए कहा कि हमने सोच समझकर 12 अप्रैल 2019 की कट ऑफ डेट दी थी। अगर हम उससे पहले जाएंगे तो ये ऑर्डर की समीक्षा करने जैसा होगा, तो उसे अंतिम तिथि होने दीजिए, क्योंकि तभी अंतरिम आदेश पारित किया गया था। उसके बाद सभी को नोटिस में लाया गया था। इस दलील के साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने 12 अप्रैल 2019 से पहले की जानकारी मांगने वाली अर्जी खारिज कर दी। सीजेआई ने कहा कि अगर जानकारी मांगते हैं तो हमारे ही पिछले फैसले की समीक्षा जैसा होगा, लेकिन यहां अभी ऐसी कोई अर्जी नहीं है। कोर्ट ने कहा कि 15 फरवरी को ही हमने अपने फैसले में कहा था कि एसबीआई सभी जानकारी मुहैया कराए। सीजेआई जस्टिस चंद्रचूड़ ने एसबीआई के चेयरमैन को 21 मार्च को शाम 5 बजे तक सारी जानकारी साझा करनी होगी और इस बाबत एक हलफनामा भी दाखिल करना होगा। ईसी के पास एसबीआई से जैसे ही जानकारी आती है वो अपनी वेबसाइट पर उसे अपलोड करे। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने 18 मार्च को इलेक्टोरल बॉन्ड से जुड़ी याचिका पर सुनवाई की। कोर्ट ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी कि एसबीआई से कहा कि वो यूनिक बॉन्ड नंबर के इलेक्टोरल बॉन्ड से जुड़ी हर जानकारी 21 मार्च तक दे। चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ मामले पर सुनवाई के दौरान वकील मैथ्यू नेदुम्पारा पर भड़क गए। सीजेआई ने इलेक्टोरल बॉन्ड पर सुनवाई के दौरान नेदुम्पारा से कहा, आप मुझ पर चिल्लाइए मत, अगर आपको याचिका दाखिल करनी है तो एप्लीकेशन दीजिए, हम यहां आपकी सुनवाई के लिए नहीं बैठे हैं। नेदुम्पारा ने सुनवाई के दौरान कहा कि पूरा फैसला नागरिकों के पीठ पीछे दिया गया। नेदुम्पारा इस दौरान लगातार बोलते रहे। इस दौरान जस्टिस बी आर गवई ने कहा कि क्या आपको मानहानि का नोटिस चाहिए? सीजेआई ने कहा, हम आपके लिए अपवाद नहीं बना सकते, ये फैसला सबके लिए है। आप यहां तब आएं जब फैसला दिया जा चुका है, हम अभी आपकी सुनवाई नहीं कर सकते। इसी सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन यानी कि एससीबीए के अध्यक्ष अधीश अग्रवाल ने खुद ही संज्ञान के लिए याचिका दाखिल की। इस पर चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ ने कहा, मिस्टर अग्रवाल, आप एक सीनियर वकील के अलावा एससीबीए के अध्यक्ष भी हैं, आपको प्रोसेस की पूरी जानकारी है, आपने मुझे लेटर भी लिखा है, ये सब पब्लिसिटी के लिए है, इसको रहने दीजिए, मैं इस पर कुछ कहना नहीं चाहूंगा। यानी कुल मिलाकर इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर पूरी तरह से एसबीआई फंस गई है, लेकिन उसके साथ ही टीएमसी और JDU की मुश्किलें भी बढ़ सकती हैं, ये कहना गलत नहीं होगा। आपका क्या मानना है कमेंट करके हमें जरूर बताइए। तब तक के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।